आईए आज कथा साहित्ते में सुनिये मालती जोशी जी की लिखी कहानी हाद से और होसले महंदी तो बड़ी प्यारे लगाई है अनुजा ने रेना की हथेली सहलाते हुए पुछा किस खुशी में मेरे मम मेरे भाई की शादी है ना 24 को कल उसका लेडी संगीत था और आजकल तो लेडी संगीत में महंदी एजे मस्ट कोई साथ आठ लड़गियां बुलवाई थी मामी ने धत तेरे की मैं तो सोच रही थी तुम कोई खुश खबरी सुना रही हो वो पिछले हफ़ते जबलपुर से लोग बागाए हुए थे उसका क्या हुआ हो ना क्या था उसके यहां से तो हां आ गई थी पर मैंने ही मना कर दिया क्यों? उसकी सेलरी पता है सिर्फ 35,000, 35,000 अउनली बताओ इतने में गुजारा होता है अचकल मुझे तो किसी को बताने में भी शर्माएगी अनुजा कुछ बोली नहीं सिर्फ उसे घूरती रही ये अब तुम मेरे घरवानों की तरहां शुरू मत हो जाना हमारी दादी जी बोली तेरे दादा जी तो 350 पर रिटायर हुए थे माता श्री बोली मेरी शादी हुई तब तेरे पापा की तंख्वा सिर्फ डेड़ हजार थी अरे किस जामाने की बात कर रही हो भाई आज तुम अपने काम वाली बाई को डेड़ हजार दे रही हो तुमने वहे दिल्ली वाला प्रपोजल नहाग रेजेक्ट कर दिया लड़के की सेलरी भी अच्छी थी और पिता का बिजनेस भी था शायद तुम्हें बताया तो था तीन तीन अन्व्याही बहने थी उनको निप्टाते निप्टाते ही आधी जिन्दगी गुजर जाती अपनी लाइफ का बेंजाय करते और फिर सिर्फ शादी पर ही तो सब कुछ समाप नहीं हो जाता जिन्दगी फर करना पड़ता है तुम तो चुकी हूँ नासिक का पर्पोजल था लड़का एकलौता था पर घर एकदम बाबा आदम के जमाने का रेनोवेट करवाएंगे तब भी कोई फरक नहीं पड़ेगा एकलौते चिराग हैं तो अलग रहने का सवाल ही नहीं उठता रीना आजकल तुम्हारी बड़ी फिक्र होने लगी है क्यों ये जबलपुर वाला कितने नंबर का था सोलवा क्या मुझे डर लग रहा है हालत कहीं कविता मैडम जैसी ना हो जाए ये दोस्त होकर ऐसे बद्वा तो मत दो कहते हुए रीना उठ खड़ी हुई कुर्सी सरकाते हुए जैसे ही उसने इधर उधर नजर दोड़ाई उसे जैसे लगवा मार गया कविता मैडम ठीक बगल वाली मेज़ पर बैठी थी वे का बाई उन्हें पता ही नहीं चला दोनों ने उन्हें साथ ही देखा और उनके पसीने छूट गए हेलो कविता मैडम ने अपने हमेशा वाले अंदाज में विश्किया बाहर की रहा ली कैंटीन का कांच वाला दर्वाजा ठेल कर वे बाहर आई और कुछ शन खड़े रहकर खुल-खर सांस ली दिल दोनों के बुरी तरह धड़क रहे थे उन्होंने सुन लिया होगा क्या कि दूआ वाली बात तो जरूर ही सुनी होगी तुम्हें उनका नाम लेने की क्या जरूरत थी मैंने तो सिर्फ तुम्हें वाल करना चाहा था इसी लिए उनका उधारन दे डाला अनूजा ने रुआ से स्वर में कहा ठीक है ठीक है अब आगे से ध्यान रखना नो परसनल टॉ किन केंटीन रीना दिन भर परेशान रही कविता मैम उसकी इमिजेट बॉस नहीं थी पर सेनियर तो थी उन्हें नाराज करना किसी भी तरहा हितकारी नहीं था अनूजा पर गुस्सा आ रहा था पर उसने भी एक वेल विशर की तरहा उसे समझाना चाहा था वो इस तरहा र जलत समझोते करने पड़ेंगे उसने तो पहले रिष्टे पर ही हां कर दी थी स्वब्न जीवी उम्र थी वह पर तब घर वाले पिफर गए थे अपनी सुंदर गुणी कमाओ कन्या के लिए वे अच्छे से अच्छा वर चाहते थे वह रिष्टा रीना की मौसिल आई थी य आजकुमार ना सही पर ढंका आदमी तो हो यहां तो एक से एक नमूने सामने आ रहे हैं सेलरी का सवाल भी आजकल एहम हो गया है परसनेलिटी भी तो कुछ माइने रखती है हर किसी ललू पंजू के गले में तो जैमाला नहीं डाल सकती ना कल को फिर यही लोग कहेंगे कि ऐसा ही करना था तो वो अमुक तमुक क्या बुरा था पहले तो इन ही लोगों ने सपनों को हवा दी है और अब यही लोग परेशान हो रहे हैं फिर कई बार ऐसा भी हुआ है कि जो लड़का उसे पसंद आ गया उसी ने रिजेक्ट कर दिया फिर कई कई दिन तक वो अफसा से उबर नहीं पाती है पंडिक पुरोहित मित्र परिजन मेरिज प्यूरोस सब जुटे हुए है पर बात बन ही नहीं रही है तो वो क्या करें ऐसे में अनुजा ने कविता मैम का उधारन देकर उसे तो एक दम हताशा के गर्त में ही धकेल दिया था कविता मैम के शादी बह अगले कई दिनों तक वो कविता मैम के सामने पढ़ने से कत्राती रही पर एक दिन उनके सामने जाना ही पड़ा अकेली नहीं थी वो सेक्शन के सारे लोग उसके साथ थे उस दिन सबको अपनी मेज पर एक खुबसुरत काट मिला था कविता मैम की शादी की पांचवे वर् वे हसकर बोली, शादी की सालगिरह का तो बहाना है, दरसल घर को रेनुवेट किया है, उसी की पार्टी है मैम, इससे तो अच्छा था, आप नया घर ले लेती, पुराने वाले को रेनुवेट करवाने में मेहनत भी साथा लगती है और पैसा भी फिर भी पुराना लुग तो चाता ही नहीं है, अलका ने कहा, मेरी भी यही इच्छा थी, पर क्या करूँ, मैं घर को छोड़ना चाहती हूँ, पर वो मुझे नहीं चोड़ता मतलब, वे हस दी, अपनी स्वच निर्मल हसी, बोली, शादी के बाद मैं अपने फ्लैट में रहने चली गई थी, मुश्किल से दो साल रह पाई थी, कि मा गुजर गई, पापा के लिए घर लोटना ही पड़ा, फिर पापा चले गए, अमरीका वासी दोनों भाई उस मौके पर आये थे, बोले, हमें तो अब वापस लोटना नहीं है, यह घर आज से तुम्हारा हुआ, चाहे बेचो, चाहे रख लो, तुम्हारे मर्जी, तो इसे मा बाप का आर्शिवात समझ कर मैंने रख लिया, मैम, कुछ मदद करवानी हो तो कहिएगा, हम लोग जल्दी पहु लिया, इतना ललो चपो करने की क्या जरूरत थी, कर्टसी है भाई, मेरी बोस है वो, और उसी महले में रहती हूँ मैं, इतना तो बंदा है, तुम लोगों पर कोई जबरदस्ती थोड़े ही है, काफे ना नुकर के बाद तैह हुआ की, पार्टी वाले दिन सब लोग अलका के घर इकठा होंगी, और साथ ही जाएंगी, वे लोग पहुँची, तब लॉन में कैटरर के आदमी बिखरे पड़े थे, कुर्सी टेबलों का, चादरों का धेर लगा था, मेम के पती उन लोगों को भीतर लिवा ले गए, रीना ने उन्हें पहली बार देखा था, काफी स का स्वागत किया, कमरे की सज्जा देखते ही बनती थी, अनुजा तो एकदम बोल पड़ी, मेम, कमरे का इंटीरियर तो बहुत ही प्यारा हुआ है, किस से करवाया, इस कमरे पर मैंने सबसे जादा खर्च किया है, ये मेरे पापा का कमरा है, जीवन के 14-15 साल उन्होंने इस दुनिया ही बदल दी, एक्सिडेंट में प्राण तो बच गए थे, पर कमर के नीचे का पोरा शरीर लुंज-पुंच हो गया था, उनकी दुनिया इसी कमरे में सिमटकर रह गई थी, उस एक्सिडेंट ने उनका ही नहीं हमारा भी जीवन बदल दिया था, पढ़ाई छोड कर मुझे नौकरी करने पड़ी थी, क्योंकि घर में कमाने वाला कोई नहीं था, भाई लोग पढ़ रहे थे, वे लोग अब कहा हैं, उस दिन बताया था ना, USA में, बड़ा वाला इंजिनियर बना, तो हमें कुछ आज जगी थी, पर वो बाहर जाने की फिराख में था, एक दो साल यहां नौकरी की और अमरिका चला गया, सिर्फ शादी के लिए एक बार आया था, और दूसरी बार पापा के मृत्यु पर, छोटा भी उसी की रहा पर चला, उसने तो शादी भी वहीं की, बस पापा के मरने पर आया था, शायद इसी लिए मैम, आपकी शादी बहु होता, तो आज हम शादी की अठार में या बीसमी सालगिरा मनाते होते, मतलब आप सर को पहले से जानती थी, अनुजा ने पुछा, हाँ, कॉलेच से ही जानती थी, तह था कि पढ़ाई पूरी होते ही घर वालों से बात करेंगे, हम दोनों के माबाप मना भी करते, तब भी शादी तो हमें करने ही थी, पर विधी को कुछ और मन्जूर था, पापा का एक्सिडेंट हो गया, और मेरी दुनिया ही बदल गई, फिर मैंने जैदीब से कहा की, मेरा तो अब इस चक्रविहु से निकलना मुश्किल है, पर मैं तुम्हें आजाद करती हूँ, अच्छी सी पता ही नहीं चला, फिर एक दिन, खबर मिली की, युद्ध में अपना एक पैर गवा कर लोटे हैं, आर्मी के आदमी थे, तुरंत ही कृत्रिम पैर की विवस्था हो गई, पर आत्मु इश्वास, वह तो चूर-चूर हो गया था, वह कौन लोटा था, मैंने अपंगता को बहुत निकट से दिखा था, उस पीड़ा को परोक्ष रूप से ही सही अनुभव किया था, सारा संकोच त्याक कर मैं उनके पास गई, और विवा का प्रस्ताव रख दिया, बहुत नाराज हुए, उनके एहम को गहरी ठेस लगी थी, बोले, मैं समर्थ हूँ, सक्षम हूँ मुझे किसी की दिया की जरूरत नहीं है, मैंने कहा आपको नहीं होगी, पर मुझे दिया और सहारे की जरूरत है, इतने सालों से घर परिवार का बोज ढोते ढोते मैं ठक गई हूँ, आपको अब मेरी मदद करनी ही होगी, मैंने सालों इंतजार किया है, बड़ी मुश्किल से उन्हें राजी किया जा सका, बिना किसी टीम टाम के हमारी शादी हो गई, मैं उनके नन्हे से फ्लैट में आ गई, वे मेरी जिंदगी के सबसे खुब सुरत दिन थे, पर अच्छी चीजें जादा दिन तक नहीं रहती न, वैसा ही हुआ, सालों साल पापा की सेवा करते करत मात ठक गई थी, बेटों के विदेश में बस जाने से तूट भी कई थी, वे भीतर ही भीतर कितना जीच गई थी, इसका पता तब चला, जब वे एक दिन सोई, तो उठी ही नहीं, बेबन से ही सही, घर लोटना पड़ा, पापा को फ्लैट में ले जाना ना मुम्किन था, ज उसका वर्णन नहीं किया जा सकता, उनके बेटों ने भी ऐसी सेवा नहीं की होगी, बेटे तो खेर पहले ही भाग खड़े हुए थे, पापा के मलने के बाद ही लोटे, आखरी बार, मैम, कभी बच्चों के बारे में नहीं सोचा, शिल्पा ने डरते डरते एक सवाल उच् समय ही कहा था, और आप तो उमर भी नहीं है, खेरने खाने की उमर से जिम्मेदारियों का पहार ढोते ढोते ठक गई हूँ, अब जाकर खुल कर सांस लेने का मौका मिला है, अब किसी नई जिम्मेदारी की कलपना से भी रूह कामती है, अब तो जो भी समय मिलेगा, हम एक त दूसरे का साथ मिला है, उसे एंजॉय करना चाहेंगे, ओ, वाटे लव स्टोरी, लड़कियों ने कोरस में कहा, यह स्टोरी नहीं है बच्चों, जिन्दकी की हकिकत है, शादी सिर्फ पेसलिप का मिलान या डिक्रियों की जुगलबंदी नहीं होती, यह एक एग्रिमेंट है, एड़ेस्टमेंट है, और एक दूसरे के प्रती कमिटमेंट है, और पनिश्मेंट भी, सबने चौक कर देखा था, थ्री पी सूट में सजे, जैदिप खड़े मुस्कुरा रहे थे, उनका खिला-खिला चहरा, उनकी अपनी बात को जुटला रहा था, अरे वाह, दूले मिया तो तयार भी हो गए, हाँ, और अब आप भी अपने लेक्चर को फुल स्टॉप देकर अपना हुलिया सुधार ले, साथ बचने को है, बापरे, बोलती है तो बोलती ही चली जाती है, पूर गर्ल्स, दे मस्ट भी बोर टु डेथ, नो सर, इट वाजे प्लेजर, सबने एक साथ कहा, और वह एक तम सच था, कहाने के खुबसूरा तंत के साथ आपसे विता लेती हूँ, फेराओंगी एक और कहानी के साथ, धन्यवाद